Hello everyone, welcome to Magnet Brains. My name is Hemant Ubre. स्वागत किया जाता है आपके अपने चैनल Magnet Brains पे, जो प्रोवाइड करता है quality education full course content के साथ। जी हां, फुल कोर्स कंटेंट, <coughs> कुछ भी नहीं है सर जो छोड़ते हैं। 100% क्वालिटी एजुकेशन दी जाती है बढ़िया और शानदार तरीके से। आप सभी जानते हैं Magnet Brains के दो चैनल है, एक इंग्लिश मीडियम और एक हिंदी मीडियम। मजा आ जाएगा सर। क्लास केजी से लेकर <coughs> ट्वेल्थ तक की एजुकेशन दी जाती है किसमें? आपके इंग्लिश मीडियम चैनल पे, बढ़िया और शानदार तरीके से, जिसमें सारे topic wise NCERT solution, MIQs, MCQs, one shot, crash course, DPP, PYQs, और क्या चाहिए? 100% सब कुछ, कोई दिक्कत की बात नहीं आने वाली कहीं से कहीं तक। बिल्कुल मजेदार, लाजवाब, एक नंबर। मैंने कहा ठीक है सर, मजा तो आएगा। और सर ई बुक्स, E-Notes, इसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाती है बढ़िया और शानदार तरीके से। तो देखिए ई बुक्स और आपके पास E-Notes, ये दोनों मिलता है आपको हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट बिल्कुल। कहां मिलेगा? डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगी, क्लिक करिए और उठा लीजिए अपने नोट्स। कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं आने वाली। मैंने कहा ठीक है सर, मतलब सही जा रहे हो, एक नंबर जा रहे हैं, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं आएगी। मैंने कहा ठीक है सर। सर फिर तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है जब एक नंबर जा रहे हैं तो। जब एक नंबर जाते हैं ना तो कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं आती। मैंने कहा ठीक है सर, अब क्या करें तो फिर क्या करें तो फिर क्या करें, क्या करें सर? और साथ ही साथ हिंदी मीडियम चैनल, मैंने आपको बोला ना सर एक हिंदी मीडियम चैनल भी है। अच्छा कुछ बच्चे सोचते सर कहां से पढ़े, हिंदी मीडियम वालों के लिए कुछ नहीं। मैंने कहा भैया इंग्लिश मीडियम अगर वाले अगर किस कोई भी आपका दोस्त हो तो उसको ले आओ, बोलना पकड़ के ले आ, चल साथ में पढ़ेंगे, वो भी है। क्लास सिक्स से <coughs> लेकर ट्वेल्थ तक CBSE बोर्ड <coughs> दिल्ली बोर्ड के साथ <coughs> चार स्टेट बोर्ड को कवर कर रहे हैं, MP board, UP board, Bihar board और राजस्थान बोर्ड। जो सेगमेंट इंग्लिश मीडियम पे है वही सेगमेंट हिंदी मीडियम पे भी करवाया जाता है। वन एंड ओनली। कैसा सर? वन एंड ओनली, बिल्कुल। तो सर कहां है आज? देखो मैंने कहा था ना <coughs> आपके nucleic acid <coughs> का लास्ट, पता नहीं आज क्या हो गया भाई, लपक के खांसी हो रही है। Biological function of nucleic acid क्या है? Biological function of nucleic acid. Sir यहां पर बात करनी है, biological function of nucleic acid, इस पे बात करनी है। मैंने कहा डन भाई, कर लेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कर लेंगे, ए वन तरीके से कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम की बात कहीं से कहीं तक नहीं आने वाली। मैंने कहा डन।
डन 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 डन, बिल्कुल शानदार और मजेदार तरीके से। बढ़े आगे क्या, जल्दी बता दो भैया, आगे बढ़ जाते हैं बिल्कुल बढ़िया तरीके से, ठीक है। चलो, बायोलॉजिकल फंक्शन का मतलब कि सर डीएनए और आरएनए बेसिकली करते क्या है। देखो यार, इनके दो चीजों का काम होता है। एक तो बेसिकली जैसे मैंने डीएनए का बताया था कि आपके जेनेटिक इंफॉर्मेशंस को एक जगह से दूसरे जगह का काम होता है, प्रोटीन सिंथेसिस में काम होता है। आरएनए का भी यही होता है सर जी, प्रोटीन सिंथेसिस वगैरह काम में, ये सब में बहुत मेजर रोल प्ले करते हैं। दो इंपॉर्टेंट बायोलॉजिकल फंक्शन है nucleic acid के, are replication and protein synthesis. समझ रहे हैं क्या है sir? Replication and protein synthesis. ये और भी कई सारे वर्ड्स मिलेंगे सर, पता है आपकी बुक्स में उतने वर्ड नहीं दिए। मैं आपको बोल रहा हूं ना, आपके पेपर में क्वेश्चन यहां से नहीं आता है, आपके पेपर में यहां से क्वेश्चन इतना नहीं आता है, लेकिन फिर भी, लेकिन फिर भी मैं इस टॉपिक को करवा रहा हूं। थोड़ा सा आपको ऐसा लगेगा भैया कि थ्योरेटिकल टॉपिक है, याद करने वाली चीजें हैं, लेकिन ठीक है, मजा आएगा। याद करने वाली चीजें हैं थोड़ा सा, लेकिन ठीक है, मजा आएगा, कोई दिक्कत की बात यहां तक नहीं होने वाली। तो सर ये क्या क्या दिखाने वाला है अपन को यहां पर, एक तो रेप्लिकेशन और एक यहां पर प्रोटीन सिंथेसिस। रेप्लिकेशन और एक तो प्रोटीन सिंथेसिस। मैंने कहा ठीक है सर, मैंने कहा डन, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, बिल्कुल आ जाओ सर। रेप्लिकेशन बोल दो और प्रोटीन सिंथेसिस बोल दो, कोई दिक्कत की बात नहीं आएगी। मैंने कहा बिल्कुल सर, मैंने कहा बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, कोई प्रॉब्लम की बात यहां पर नहीं है। चलो अब देखिए, सबसे पहले आता है रेप्लिकेशन। रेप्लिकेशन ये क्या होता है? क्या होता है सर, डीएनए जो मॉलिक्यूल होता है ना, अपनी फोटोकॉपी तैयार करता है। डीएनए जो होता है वो अपनी फोटोकॉपी तैयार करता है। हाँ, अंदर फोटोकॉपी मशीन है। <coughs> अपनी फोटोकॉपी करके कई सारे डीएनए को बनाता हुआ चला जाता है। पता क्या होता है, पहले मैंने आपको डीएनए का स्ट्रक्चर बताया था, कुछ ऐसा होता है, ऐसे ही था ना कुछ, ये ऐसे। तो ये डीएनए का जो स्ट्रक्चर है ना, ये क्या करता है, यही वाला देखो ये। तो यहां पर अपन ने देखा था ए और टी के बॉन्ड्स थे, सी और जी के बॉन्ड्स थे, ए और टी के बॉन्ड्स थे, सी और जी के बॉन्ड्स थे, ये ये अपने बॉन्ड्स थे, ये बॉन्ड्स थे अपने, थे क्या नहीं थे? ये पहले बॉन्ड्स टूटेंगे और दोनों अलग हो जाएंगे, दोनों अलग हो जाएंगे। ये देखो ये अलग हो गया और फिर ये यहीं पर ये अलग हो गया, दोनों अलग हो गए, दोनों अलग हो गए। अब ये अपने आइडेंटिकल कॉपीज तैयार करते हैं। भैया अपनी फोटोकॉपी करेंगे, चल भाई तू एक फोटोकॉपी तैयार कर और तू एक फोटोकॉपी तैयार कर। तो इस तरीके की फोटोकॉपी वाला काम चलता है और आइडेंटिकल कॉपीज बनाना चालू हो जाते हैं, आइडेंटिकल कॉपीज बनाना चालू हो जाते हैं। देखिए, the process of by which a single DNA molecule produce two identical copies of itself. देखा, एक सिंगल डीएनए क्या करता है, दो कॉपी तैयार करता है अपनी। कहता भैया एक पड़ोस वाले को दूंगा और एक अपने दोस्त को दूंगा, भैया ये मेरे दो फेवरेट दोस्त, मेरे दो फ्रेंड, दोनों को एक एक कॉपी दूंगा। तो ऐसे कह देता भाई, मैंने कहा यार अब दोस्त को बीच में ले आएगा तो मैं क्या ही बोलूंगा, <coughs> अगर दोस्त को बीच में ले आएगा तो मैं क्या ही बोलूं। तो उसने बोला मेरे दो फ्रेंड हैं, एक चालू और एक कालू। एक चालू के लिए बना रहा है फोटोकॉपी और एक कालू के लिए फोटोकॉपी बना रहा है। तो इन दोनों के लिए एक एक फोटोकॉपी तैयार कर रहा है कौन, डीएनए। ठीक है, इसको करवाने के लिए भी हमें इस प्रोसेस के लिए एंजाइम लगता है sir. Replication is an enzyme catalyst process and starts with the partial unwinding of double helix structure. Winding खुलेगी पहले, कौन सी वाइंडिंग, ये वाइंडिंग खुलेगी। Unwinding the double helix structure through breaking of the hydrogen bond. मैंने कहा ना ये बॉन्ड्स टूटते हैं <coughs> भाई, ये बॉन्ड्स टूटते हैं, नारन नारन ना नारन नारन ना, ये बॉन्ड्स टूटेंगे, ये बॉन्ड्स टूटेंगे तो दो कॉपी बन गई, कॉपी नंबर वन ये इसी की है, और अब ये आगे अपनी फोटोकॉपीज तैयार करेंगे दो दो दोस्त को देने के लिए। ठीक है, अब देखो फिर each strands then act as a template और पैटर्न, ठीक है, for the synthesis of two new strands of DNA. नए स्ट्रैंड्स बनाता है डीएनए के। क्या करता है भैया, new strands of DNA, two new strands of DNA ये तैयार करता है। तो रेप्लिकेशन समझ में आया? रेप्लिकेशन का मतलब होता है फोटोकॉपी तैयार करना है। कितनी? दो फोटोकॉपी। और वो फोटोकॉपी तैयार करने के लिए क्या करना पड़ेगा? <coughs> पहले अपने डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर को तोड़ो, दो अलग अलग हो जाएंगे, वो दो दो तैयार करेंगे, और इस प्रोसेस को कहा जाता है रेप्लिकेशन। क्या कहा जाता है? रेप्लिकेशन। बहुत इंपॉर्टेंट फिनोमेना है ये, बहुत ज्यादा तगड़ा फिनोमेना है सर, इसको हल्के में मत लेना। इसको लगा डाला तो लाइफ झिंगा लाला। चलो भैया, किस किस को रेप्लिकेशन समझ में आया एक बार कमेंट सेक्शन में। किस किस के दो फ्रेंड है जो एक एक डीएनए की कॉपी उनको देने वाला है? जल्दी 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 फटाफट। बाकी तो आप सबको पता है डीएनए का काम होता है भैया जेनेटिक इंफॉर्मेशन एक जगह से दूसरी जगह, ये सबको पता है, लेकिन रेप्लिकेशन पता होना चाहिए क्या होता है। जल्दी थम्स अप करिए, फिर आगे बढ़ते हैं। <coughs> डन, कोई दिक्कत तो नहीं है? जल्दी स्क्रीनशॉट लो। स्क्रीनशॉट ले लिया? जल्दी, चलो डन। <coughs> भाई स्क्रीनशॉट ले लिया करो टाइम पे, बढ़िया तरीके से। क्लियर है? आगे बढ़ू, चलो।
अच्छा ये भी ले लो, नहीं तो कहोगे वो तड़कता भड़कता दिलवा दिया, ये तो दिलवा नहीं रहा। चलो भाई अब आ जाते हैं protein synthesis. Protein synthesis, protein synthesis occurs in two step. दो स्टेप होती है प्रोटीन बनने में, कौन कौन सी? एक होता है ट्रांसक्रिप्शन, एक होता है ट्रांसक्रिप्शन प्रोटीन बनने में, और दूसरा होता है सर जी क्या? ट्रांसलेशन। एक होता है ट्रांसक्रिप्शन और एक होता है ट्रांसलेशन। इन दोनों के बाद आपका पूरा प्रोटीन तैयार हो जाता है, ठीक है। ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशंस। मैंने आपको एक और चीज बताई थी पिछले में डीएनए की एक और वर्किंग में कि कुछ स्पेसिफाइड प्रोटीन बनाना होता है तो डीएनए, डीएनए जो होता है वो मैसेंजर का काम करता है, किसके लिए? सेल्स के लिए, कि भाई ये प्रोटीन तैयार करना है, प्लीज तैयार करिए, तो वो भी सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन का मैसेंजर देने का काम में आता है। अब देखो ट्रांसक्रिप्शन क्या होता है, is a process of transcription जो होता है, transcription is the process of synthesis of RNA. क्या है ये? Process of synthesis of RNA. मैंने कहा ठीक है। The synthesis of protein occurs in cytoplasm of the cell. कहां पर बनता है sir? Cytoplasm of the cell में बनता है। सर ये नीट वालों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, सर ये नीट वालों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। बोर्ड लेवल पे इतने अंदर नहीं घुसता कोई, लेकिन नीट लेवल पे बहुत इंपॉर्टेंट है। वहां पर पूछ सकता है सर कि प्रोटीन <coughs> का सिंथेसिस सेल के किस पार्ट में हो रहा है। वहां पर आपसे पूछ सकता है कि प्रोटीन कितनी स्टेप में बनता है। सर ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन ये आपको यहां पे भी नहीं पूछेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं। उसके बाद सुनिए साइटोप्लाज्म में बनता है कैसे? द एमआरएनए, आरएनए भैया कई टाइप्स के, mRNA directs protein synthesis with the help of rRNA and tRNA. मतलब कि जो एमआरएनए होता है वो डायरेक्ट करता है कि प्रोटीन का सिंथेसिस होना है किसकी मदद से? आरआरएनए और टीआरएनए। ये याद रखना भैया, एमआरएनए, आरआरएनए और टीआरएनए, ठीक है। और इसी प्रोसेस को, ये जो सिंथेसिस की प्रोसेस हो रही है with the help of rRNA और टीआरएनए, इसको कहते हैं ट्रांसलेशन। भाई ये बीच बीच में स्लाइडर ये चला जाता ना, गुस्सा आती है। इसी को कहते हैं ट्रांसलेशन। क्या कहते हैं भाई इसको? ट्रांसलेशन। क्या कहते हैं भाई इसको? ट्रांसलेशन। मैंने कहा बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, ट्रांसलेशन। जल्दी जल्दी जल्दी, बिल्कुल बढ़िया तरीके से डन, एकदम ट्रांसलेशन। कैसे? लेसन है ना, लेसन नहीं बोल रहा हूं, ट्रांसलेशन, ठीक है बिल्कुल सर, एक नंबर।
<coughs> जल्दी नोट डाउन कर लो सर, मजेदार शानदार लाजवाब, एक नंबर एक नंबर एक नंबर। जल्दी हो जाए तो बताइएगा जरूर, हो जाए तो बताइएगा जरूर, जल्दी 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 जल्दी। हो गया? डन। चलो चलो अब देखते आगे। जेनेटिक कोड, भाई ये कोड भी थोड़ा इंपॉर्टेंट है डीएनए और आरएनए का। जेनेटिक कोड, ये वर्ड भी आप सुनोगे, वैसे तो जनरली मैं क्या कह रहा हूं बोर्ड लेवल पे आपसे ये नहीं पूछेगा, लेकिन मैंने तैयार करके रखा है सर आपको बताने के लिए। जेनेटिक कोड कुछ नहीं होता सर, ट्रिपलेट होता है। मतलब आप ये मान के चलिए तीन न्यूक्लियोटाइड्स डीएनए के भी हो सकते हैं और आरएनए के भी, तीन न्यूक्लियोटाइड्स। देखो मान लो एक न्यूक्लियोटाइड हो गया ये डीएनए का, एक और न्यूक्लियोटाइड हो गया और एक और न्यूक्लियोटाइड, ये तीनों आपस में कनेक्ट है। इसको अपन क्या नाम देते हैं? ट्रिपलेट। इसको अपन क्या नाम देते हैं? ट्रिपलेट। क्या नाम देते हैं इसको? ट्रिपलेट्स। ठीक है, ये डीएनए में भी प्रेजेंट हो सकता है और आरएनए में भी होता है, डीएनए में भी होता है और आरएनए में भी होता है। ठीक है, जो डिटरमाइन करता है specific amino acid sequence in the synthesis of protein is called genetic code. इन्हीं के वजह से एक स्पेसिफिक प्रोटीन तैयार होता है सर, उसको अपन क्या कहते हैं? Genetic code. इन तीनों को, ये तीन मिलके, मतलब ये मान के चलो जैसे बहुत बड़ी चेन थी लेकिन उसके तीन मेंबर से एक कोड तैयार हुआ, ये कोड जाता है कि भैया अब ये वाला प्रोटीन को तैयार करना है। ठीक है, इसीलिए इनको क्या कहा जाता है? जेनेटिक कोड। भाई ये थोड़ा वर्ड देख रहा हो, जेनेटिक कोड, ये तीन को यही सीक्वेंस अब रिपीट होगा वो ये बोल देता है, और इसी को अपन कहते हैं genetic code. It is a biochemical basis of heredity. Heredity का बायोकेमिकल बेस यही होता है, सारा बेसिक ही है, और ये nearly universal in all organism, सब में बिल्कुल। तो जेनेटिक कोड जो होता है पहले समझो, तीन न्यूक्लियोटाइड ले लिए, न्यूक्लियोटाइड तो जानते हो ना, अपन ने बात करी थी, फॉस्फेट, पेंटोस और अपना <coughs> शुगर, तीन न्यूक्लियोटाइड आपस में कनेक्ट हुए। अब कितना बड़ा भी प्रोटीन बनना उससे फर्क नहीं पड़ता, इसको मैं एज अ कोड यूज करूंगा और इसी के चलते सब लोग एक स्पेसिफिक क्या बनाएंगे, प्रोटीन तैयार करेंगे, और उसके लिए जो एक कोड है वो कोड यही कहलाएगा, जिसको ट्रिपलेट कहते हैं। ये डीएनए में भी है और आरएनए में भी है, बिल्कुल डीएनए का भी हो सकता है और आरएनए का भी हो सकता है ये वाला कोड। इसको कहते हैं जेनेटिक कोड। क्या कहते हैं सर? Genetic code. जल्दी देखो, जेनेटिक कोड क्या कहते हैं सर? Genetic code. ये सब वर्ड मैं आपको बता रहा हूं, आपके लिए सिर्फ इंपॉर्टेंट वर्ड था रेप्लिकेशन।
सिर्फ, लेकिन ये सारे बताए जा रहे हैं कि कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक आपको नहीं आनी चाहिए, और आएगी नहीं रे, मैं हूं ना, अपन सब देख लेंगे। जल्दी जल्दी फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो तेजी में, <clears throat> तभी मजा आ जाए। डन हो जाए तो बताइएगा जरूर। <clears throat> हो गया, हो गया, डन कि नहीं, जल्दी बताओ यार। ये लो जेनेटिक कोड, बिल्कुल बढ़िया तरीके से। अब देखेंगे म्यूटेशन, ये क्या होता है, ये भी इंपॉर्टेंट है, सर पूछेगा ये वर्ड भी। <coughs> आपने काफी सुना है म्यूटेशन क्या होता है, है ना, जेनेटिक म्यूटेशन हो गया, फलाना हो गया, ढिमक्या हो गया, ये हो गया, वो हो गया, कहां से हो गया, ये सब पूछेगा आपसे कि म्यूटेशन क्या होता है। चलिए तो लास्ट टर्म क्या है सर अपना, म्यूटेशन। ये जो अपना लास्ट टर्म है, अरे भाई साहब लास्ट टर्म जो अपना है म्यूटेशन, सर ये पूछ सकता है। मैंने कहा ना ये जो है बायोलॉजिकल वाले, ये मैं आपको सिर्फ इसलिए करवा रहा हूं, इसमें दो चीजें इंपॉर्टेंट थी, एक तो रेप्लिकेशन बताया मैंने और दूसरा आपका म्यूटेशन वगैरह, बाकी सब तो थोड़ा बहुत चल सकता है, लेकिन हाँ आपको इन चीज में काम आएगा, इसमें और इसमें, इसमें बहुत काम आएगा ये आपको नीट और जेई मेंस में, ठीक है। तो इसीलिए इसको हल्के में नहीं लेना है, हल्के में नहीं लेना है। जल्दी एक बार सेशन को लाइक करेंगे और फिर अपन म्यूटेशन खत्म करके वीडियो को एंड करते हैं। म्यूटेशन खत्म करके वीडियो को एंड करते हैं, जल्दी म्यूटेशन खत्म करके वीडियो को एंड करते हैं। मैंने कहा ठीक है सर, आ जाओ, डन। <coughs> सुनो, A change in nitrogenous base sequence of DNA molecule which lead to the synthesis of protein with an altered sequence of amino acid. Mutation may cause genetic disorder of disease. <coughs> भैया क्या होता है, इसमें नाइट्रोजनस बेस में चेंजेस हो जाते हैं। किसमें चेंजेस हो जाते हैं? नाइट्रोजनस बेस में। ये जो आपकी बात हो रही है ना, नाइट्रोजनस बेस के सीक्वेंस में क्या हो जाते हैं सर? चेंज। और अगर उसमें चेंज हो गए तो फिर भैया सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन चेंज हो जाएगा, जो भी प्रोटीन बन रहा था वो चेंज हो जाएगा, उसका सीक्वेंस बदल जाएगा, altered sequence of amino acid. और इसकी वजह से जेनेटिक डिसऑर्डर भी हो सकता है और डिसीजेस भी हो सकती है। इसीलिए म्यूटेशन भैया आपने सुना भी होगा कि वो म्यूटेट हो रहा है, अपन ने वो कोविड वायरस को देखा होगा, म्यूटेटेड फॉर्म हो रहा है, ऐसा हो रहा है, वैसा हो रहा है, सुना था ना आपने थोड़ा। तो बेसिकली ये वाला वहीं से है। तो थोड़ा आपको इसका मतलब समझना था जो मैंने आपको बता दिया थोड़ा सा कि बेसिकली किसमें चेंजेस आते हैं सर जी, <coughs> नाइट्रोजनस बेस के सीक्वेंस में, उसमें अगर चेंजेस आते हैं तो फिर सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन है, वो जो अमीनो एसिड्स का सीक्वेंस होता है वो ऑल्टर्ड हो जाता है। क्या हो जाता है? ऑल्टर्ड हो जाता है, चेंज हो जाता है। तो उसके वजह से जेनेटिक डिसऑर्डर या फिर आपको डिसीजेस देखने को मिलती है, जेनेटिक डिसऑर्डर या फिर डिसीजेस देखने को मिलती है। मैंने कहा ठीक है सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बिल्कुल सही जा रहे हैं सर, एक नंबर। कैसा सर? एक नंबर, एक नंबर, कोई दिक्कत यहां तक? ये सारे मैंने आपको बता दिया, एक नंबर, एक नंबर, देख लो पहले, <coughs> जल्दी देख लो जल्दी, एक नंबर, एक नंबर, क्लियर कर दिया भैया ये दोनों मैंने बढ़िया तरीके से क्लियर कर दिया, कोई प्रॉब्लम की बात कहीं से कहीं तक नहीं होनी चाहिए। जल्दी देखेंगे, म्यूटेशन वाला काम हो गया है, म्यूटेशन वाला काम यहां पे हो चुका है, बिल्कुल म्यूटेशन वाला काम यहां पे हो चुका है। डन, पक्का, क्लियर। तो फाइनली सर यहां पर अपन इसको खत्म करते हैं। क्या देखा? म्यूटेशन, इसके पहले देखा जेनेटिक कोड बताया था, <coughs> यही प्रोटीन सिंथेसिस दो स्टेप में, ट्रांसक्रिप्शन और यहां पर ट्रांसलेशन और यहां पर ये रेप्लिकेशन, ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे अपने, ठीक है, डन। एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ते हैं जल्दी। हो गया स्क्रीनशॉट, कोई दिक्कत तो नहीं है? तो सर फाइनली एंड, यहां पर आपका ये जो था अपन ने इसको फाइनली खत्म कर लिया है, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं आई है। Biological function of nucleic acid ये निपटा लिया है सर। मैं आपको कहूंगा इसमें बस दो तीन टर्म्स याद रख लेना, बोर्ड पर्पस से तो दो तीन, एक रेप्लिकेशन और एक म्यूटेशन, ठीक है। बाकी जेनेटिक कोड, ट्रांसलेशन, ट्रांसक्रिप्शन ये इतना ज्यादा बोर्ड्स में नहीं पूछता है, लेकिन फिर भी अपन को बता दिया कि बढ़िया तरीके से आपका काम हो जाए। एक चीज बोलना चाहूंगा, जिस भी बच्चे ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो, प्लीज चैनल को <coughs> सॉरी सब्सक्राइब कर लेना, जिससे आपको आने वाले रिकॉर्डेड लेक्चर्स और लाइव लेक्चर बढ़िया तरीके से मिल सकेंगे, शानदार और मजेदार तरीके से। दूसरी बात, चैनल को लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे, सबसे इंपॉर्टेंट है। लाइक शेयर तो मेरे को चाहिए ही चाहिए, हंड्रेड परसेंट चाहिए, नहीं तो लड़ाई हो जाएगी सर। क्या हो जाएगी? लड़ाई हो जाएगी। और अगर एक बार लड़ाई हो गई तो फिर कोई नहीं बचा पाएगा, ठीक है, कोई भी नहीं बचा पाएगा, इतनी बात याद रखना, ठीक है सर। ई बुक्स, ई नोट्स, जो बच्चा बहुत परेशान होता है, ये भी आपको अवेल करवा रहे हैं। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिलेगी, बस उस लिंक पे क्लिक करिए और नोट्स उठा लीजिए, बढ़िया और बिंदास तरीके से, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं आने वाली। मैंने कहा ठीक है। वॉच हंड्रेड परसेंट फ्री, सारी चीजें हंड्रेड परसेंट आपको फ्री है। हाई क्वालिटी एजुकेशन आपको प्रोवाइड करता है Magnet Brains, high quality education.
<coughs> मैंने कहा था सर क्या होता है कभी कभी बहुत सी एक चीज को बार बार देखते हो तो अच्छा नहीं लगता है, तो मैं चाहता हूं यहां पर आप लोग के नाम भी आए और इसको आने के लिए आपको थोड़ी मेहनत ये करनी पड़ेगी। और सर chemistry में संभव है, chemistry में नहीं हर सब्जेक्ट में संभव है, लेकिन chemistry में थोड़ा सा ज्यादा संभव है। अगर आपने बराबर वो चीज कर ली जो मैं आपको बोल रहा हूं, रेगुलर टाइम पे आइए, बढ़िया तरीके से पढ़िए, घर पे जाके प्रैक्टिस करिए, रिपीट एंड रिपीट, जितना बार करेंगे <coughs> उतना बढ़िया काम चलेगा। जी हाँ भाई, पूरा Magnet Brains आपके साथ लगा है सर, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बस आपको काम करने की जरूरत है। आप सभी जानते हैं Magnet Brains के दो चैनल है, इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम। अगर इंग्लिश मीडियम पे बात करें तो cbsE और दिल्ली बोर्ड दोनों करवाते हैं। वहीं अगर मैं बात करूं हिंदी मीडियम की तो cbsE और दिल्ली बोर्ड के साथ Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड को भी कवर किया जाता है। और साथ ही साथ वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश ये भी बढ़िया तरीके से करवाते हैं। डन डना डन डन, कैसे सर? डन डना डन डन, डन डना डन, कोई दिक्कत की बात आपको देखने को नहीं मिलने वाली। मैंने कहा ठीक है सर, बढ़िया चल रहा है, डन चल रहा है, कोई प्रॉब्लम की बात यहां से यहां तक नहीं है। ठीक है, चले तो फिर अब मिलेंगे कल। कल कितने बजे सर? भैया कितने बजे मिलता हूं? सेम टाइम सेम जगह। कल इसका एक लास्ट लेक्चर आएगा, <coughs> उसके बाद सारे टॉपिक्स एंड, सारे टॉपिक्स खत्म, और फिर मिलेंगे अपन एक और आ, सारे टॉपिक्स खत्म, फिर ncert सॉल्यूशन, एमआईक्यूज, एमसीक्यूज, बहुत सारी चीजें बाकी है, लेकिन सब हो जाएगा टाइमली, आप टेंशन ना लो। ठीक है, तो कल मिलते हैं सेम टाइम सेम जगह। तब तक के लिए bye bye, thank you so much, जय हिंद।